अब जो रिसेंट्ली वर्ल्ड टू की जो सीरीज हुई जिया उमान नेपाल और USA के बीच में और इस सीरीज की सारी कभरेज हमने आपको लगातार दिया है लेकिन कहीं ना कहीं इस सीरीज में काफी सारी टीम्स ने अगर तीनों की बात करें तो इन्होंने काफी सारे ऐसे प् किस तरह कर रहा है और कुछ ऐसे प्लेयर्स भी है जो एक दो मैप्सिस भले खेले हो लेकिन उनके लिए भी यह बिल्कुल न्यू टूर था और वहां पर उनसे काफी उमीदे थी तो कौन सी टीम के डेबुटांट प्लेयर्स है या फिर यंग प्लेयर्स है खड़े उतर पा यह सब कुछ आपके साब में लेकर आज जी तो सबसे पहले बात कर लेंगे तीम फो जो अभी रिसंट्री सीरीज हो यह वोल्डुटर लीड्टू के ही वहां बात कर रहे हैं या रखिएगा राउंड 6 जो हुआ है सबसे पहले टीम की बात कर लेते हैं USA यूसे टीम ने कित परण का डॉमिनेक दिखी और गजानन सी और यह न चारों का ही डवी हुआ था इस मुझे लिगी वर्ड सिरीज में राउंड 6 में यह पहली बार आए पहली बार खेलते हो इन उतार हैं राउंड 6 में तो खासकर यह चार उतारे थे अपने कहें वेपन्स अगर हम कहेंगे यं इसके बाद अभिशेख पनलकर ने दो मैच यहां उन्होंने खेले और चार निकाले हैं जबकि एक मैच पर दो मैच उनको यहां मिले राउंड 6 में उनको दो बार मौका दिया गया गया पर वो भी तीन रण दो मैचों में बना पाए हैं USA की तरफ से बात करें गजानन सिंग की तो इनको यहां पर मौका दिया गया था एक मैच इन राउंड 6 में खेला 48 रण की उन्होंने उसमें पारी कहीं तो बहुत ही अच्छी 48 रण एकी पारी में अगर उनको मौका मिला है अच्छा की तरफ से बात करें तो चार यंग प्लेयर्स पूरे टूर में नजर आयो उनमें से गजनन सिंग है जिनोंने पूरी तरह से उस रोल का और उस मौके का फायदा उठाया एक मैच में मौका मिला तो इस एक प्लेयर का बहुत ही सक्सेस्पुल यह इन ही गही है उन् अब बात करते हैं दूसरी टींग की अगर आम यहां बात करें तो वह टीम होगी ओमाण जेहां अगर हम आम टीम की बात करें प्रतुप कुमार मच्ची, आयान खान, सूफियान मैमूज, मैस्टर धंबा और इसी के साथ शोएव खान, यह वो पाथ जने थे जिनका इस सीरीज में डेब्यू हुआ, और प्रतुप कुमार मच्ची ने एकी मैच के लाश मैच ने खेला था, जिसमें उनने 25 लं मारे थे, आयान खान ने चार मैचेज में 84 रन मारे हैं, पर वो और राउंडर है, और शेवीटर भी उन्होंने साथ राक में निकाले हैं, तो बहर अच्छा उनका यह टूर गया है, और इसी के साथ साथ सोफियान मेहमूज का एक मैच में उनको मौका मिला, चार रन उनने बनाया है, इसे साथ चार रन में निकाले हैं, और राउंड बालिंग उनको प्रिफर करते हैं, बालिंग पहले करते हैं, इसी के पास शेव खान में दो मैच में 7 रन बनाया है, तो यह ओमान की यंग ड़िदान का पुरा लेखा जोखान कह सकते हैं, तो अमान की दर से गर बात करें, जो क्लेर कट विनर क्या, मतब क्लेर कट परफॉर्मर जो निकल के आ रहे हैं, वो है आयान खान, जी हां, और 84 और 6 विकेट निकाले हैं, तो आप क्या सकते हैं, बहुत ही शांदार उनका ये जो डेबू है, वो गया है इसमें, और लगातर उन्हें अच्छा परफॉर्म कि जी हैं, इसको स्टार्ट मिला है, ऐसे निकी वो आया उनका विकेट फोर कर दिया, ऐसा भी नहीं, तो अच्छी परफॉर्मस आप क्या सकते हैं, इन दो प्लेयरों का खास करके पाफी अच्छा परफॉर्मेंस हुआ है, थोड़ा बहुत है, थोड़ा बहुत है, नासका ढ कर दिये हैं, तो उसकी बात कहीं नहीं, प्रफॉर्मस खोर सुदार होना चाहिए था, लेगी चलिए, अभी आप दिन नहीं हैं, आपको और मौका मिलेगा, इतनी तो गैरन्टी है, इन मौका तो खूद मिलेगा है, तो आप यहां पर बात कर लेते हैं, तीसरी टीम भी खे पर दिपंदर सिंह एरी भी इंजर्ड हो गए थे, तो कहीं ना कहीं बहुत सारी चीज़ें मांड में थी, उसके अलाबा जो यंग गन्स को उतारा गया, उन्होंने इस थ्रौ आप वोल्ड ग्रीड लीग 2, round 6 में किस तरह का परफॉर्मस किया, कॉन-कॉन से वो प्लेयर थ तो चार मैच में 116 रंड कुषन में मारे हैं जिनाओ असी के साथ, उसके बाद असिफ ने चार मैच में 116 रंड मारे हैं तो बहुत अच्छा गया है, अगर देखा जाए और निपाल किसे टॉप स्कुरें भी हैं बल्कुल अगर चार यहां देखने को मिले हैं यंग और ड पुल्चन जहां को एक मैच में मौका मिला, बॉलिंग से तो नहीं कर पाएं पर बैटिंग से इंप्रैसिफ करने गोश्की, पचास के तक्रीम उन्होंने बॉले खेली और 28 रंगी उन्होंने पारी किया, यहां तो यह चार प्लेयर्स थे, जोनोंने डैविल भी किया और का पाल की तरब से टॉप स्कोरर रही है, राउंड शिक्स में, वर्टेड लीग 2 में, तॉप स्कोरर रहे हैं एक सचपनल के साथ, और भाही पे हम अगर दूसरे प्लेयर की बात करें, तो आप किसे चिनेंगे, कुशल बुर्थन या फिर गुर्षन जिया, मैं कुशल बुर् यानि कि जो नए आ रहे हैं, वो आ रहे हैं, पर बैठे कर रहे हैं, यह अपने आप में ही बहुत बड़ा सवाल है, कि बैठे कर रहे हैं या नहीं, बिकरम सोपनी में बात कर रहा हूं, गुल्षन जिया की बात कर रहा हूं, साथ साथ में कुशल बुर्थन की भी बात कर र पांच मॉक्य में लें लेकिन आप बिल्कुल खड़े नहीं लें लेकिन आपको इतने उपर बेज आ गया लिकिन उसका आपने विल्कुल योगदान ने उख गया इसलिए मैंने यादिनानी को शिच किया ते जालेंदर मल्ला आखरी मैच में अधिश्क की तरफ भागे थे ना कि यंग लंस की तरफ तरह की तरुकिंज की तरह तो रहें हैं। परफॉर्मेंस में चेंज करना है वह कही नहीं करते हैं तो फिर यह नहीं नजर आ रहा है यह बहुत सोचने वाली बात है लास्ट मैच में सरद गर्सवेकर और आरिफ शेक को उन्हें वापस टीम में लाना पड़ा और उसके बाद जो यंग बॉलर्स थे उनको भी उन्होंने आउट किया कुषर मल्या को भी उन्होंने रेस्ट दिया तो आप यह देख सकते हैं कहीं नहीं कोईश करते कि ओमाल के ख अधर तुम से कम जीट सकता है कि युझ प्लयर्स को और सब परफारमस करने की बिवए को जब बिलकुल है बदाया आपको पिछ पर आकर इंटन्ट नहीं मुझे को नहीं मुझे बिला मुझे यह मुदन करना है और भी बहुंत सारे लोग बैठे हैं वेटिंग लिस्ट में अब इस इवाले देदरी वो सुधरेंगे आगा की बेटर करेंगे लेकिन अब किसी में किया है USA की तरफ से वो टीम है कि USA के तरफ से एक भी ऐसा परफार्मर नहीं है जरें हम कह सके चली सटिस्टाक्ट रहे हैं तरफ से जितरा हम देखते हैं पड़ रहे हैं आजकर USA में प्लेयर्स की ट्राइल वगेरा हो रहे हैं तो USA का और खासकर यह भी देखना होगा कि USA जिस बंच में प्लेयर लेके आ रहा है मैचे में आप देखेंगा स्क्राइट बहुत लंबी स्क्राइट थी USA की फिर भी इस तरह की प्रफॉर्मस कहीं नहीं करती है अगर आप परफॉर्म नहीं कर रहा है उसे मौका नहीं दिया गया है तो यह वी गलत होगा तो सबसे सबसे बहत्वीन जो टैलेंट जो शो किया है यंग टैलेंट्स में डेबिटांट्स में वो और निपाल में से क्लियर है कि नेपाल की टीम में जादा आपको नज़र आएंगे आप चाहे तो परफॉमेंस उनका चैक करें आपको कंपारिशन करके दिखाया आप चैक कर सकते है आयान खान इनके अलावा बाकी तीनों प्लेयर कुछ खास देखिया लगे नेपाल के क्रफ सेखने महीं बात करें तो आप इन में से कौन से चार ऐसे प्लेयर देखेंगे तीनों टीमों से चार ऐसे डेबिटांट्स आपको लगता है यह लंबा जाएंगे ओडिया यह लग से चार ऑफने ऐछ झार काहि और कहिंगे अच्छा और अच्छा जोड़ा आप पने अच्छा जोड़ा च्छा जोड़ दिया अस日本 शेख लेर का कमा कर एक ताप एक एड़ान फान पहन पर जादा बिलोगल्य कि राडरे शुरह का अच्रा प्लेश की कि ररेगल हु लगता है लेकिन अगोनी पर चौथा मुझे बिक्रम सोगना है गारंटी सिगा सकता हूं बहुती अच्छे बॉलर है स्विंग करा से लिए बहुत से लिए जरूर मिलेगा पर जितना मिले आपको जल्दी करना होगा कि आज कर गड़ कर इतना जरीन है बहुत फास्ट हो गया ह जैसे लिग से भी आते हैं तो उसमें भी अब माहने क्रिकेट लीग हो रहा है वहां पर यूएस से में आप सोचिए वहां से भी कई बंच आप प्लेर्स निकल के आने वाले हैं टॉप परफॉर्मस जैसे आपको उसी फॉल पर बोल्ड मार रहना है विक्रम सोग की बात मैं मैं जड़ी से कर लेता हूं आपने बहुत अच्छा यह पिक किया है विक्रम सोग मुझे वैसा लगता है इस पूरे टूर में पिएंजी के खिलाफ पिएंजी यूएस से ओमान और नेपाल यह पिछले दस दिन के अंदर भिड़े हैं यह आपस में दुसरे साथ खेले हैं म आप एक बार वह पर जरूर जाके देखिए आप अश्टनिंग स्वेल था वो विक्रम सोग का जो ने पहला और आसत दरा आज भी मुझे याद है वो जबरदस्ट परफॉर्मेंस ती इसलिए सही का आपने ओडियाए में लंबी रेस के घोड़े में आसिज आयान खान विक कमेंट करिए लगातार बने के साथ यहां कम्प्रीट कवरेज आपको मिलती रहेगी अश्ट्रिक्ट से लेकर सारी अपडेट की मिलते रहेंगी कमेंट आप चेक करिए वहां पर पूरी राउंड आप क्रिक्ट की हम लागाता प्रते रहते हैं अंडर 19 यूपन कॉलिफायर से लेकर कोई भी अपडेट हो इंटराशन क्रिक्ट से वह सारी अपडेट से हम पूरी तरह तरह तक पहुश्च करते हैं कि आप तक पहुंचे प्लीज अफट कीनी वीडियो को राइक जरूर करते हुए जाएगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा आपके चार प्लेयर जो लंभी देश के खोड़ा साथ दो सकते हैं ओडियाए ले इन तीन टीमों में से ही जो और परफरमेंस जो आपको मद्दे ने रखना है वो होगा ड्राउंड सेक्सर को बिल्कुर फिलार इस वीडियो में इतना है बाइग बाइग